हेलो एंड welcome, आप सभी का स्वागत है current affairs daily by Knowledge Hub. तो आज है 29 जनवरी, तो आज से जुड़ी जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है वो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर ले ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट Current Affairs की Videos आप कभी मिस ना कर पाएँ। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर चुका हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज से जुड़ी इंपॉर्टेंट Current Affairs. सबसे पहली न्यूज़ है, इंडियन नेवी ने कंडक्ट किया है, यानी इन्होंने एक जॉइंट मैरीटाइम एक्सरसाइज इसे कंडक्ट किया गया है, जिसका नाम है पश्चिम लहर, जो कि 2022 में किया था। और ये कहाँ पर हुआ? अरेबियन सी में। अरेबियन सी मतलब आप सभी को पता ही होगा कि इंडिया के इस साइड में, यानी मुंबई के साइड में, ठीक है। अब इसमें ये कितने दिन के लिए हुआ था? टोटल 20 डेज। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, in the Indian Navy conducted 20 day joint infra theatre maritime exercise, जिसका नाम है पश्चिम लहर, और जिसको हम लोग ये भी कहते हैं एक्स पी एल, ठीक है। 2022 में हुआ था, तो ये पूरा नाम हो गया, आप इसे ध्यान दे सकते हैं। अब ये कहाँ पर हुआ? अरेबियन सी, तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। अब बात करते हैं जो वेस्टर्न, अब मैंने बताया जैसे कि ये वेस्टर्न साइड में हुआ है, तो वेस्टर्न नेवल कमांड कौन है? वाइस एडमिरल अजेंद्र बहादुर सिंह। इस चीज़, इस इनके नाम को आप ध्यान दे सकते हैं, हो सकता है एग्जाम में पूछ लें, ठीक है। अब क्या हुआ है ये सारी चीज़ें अगर आपको जानना है तो देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दी हुई है, आप इसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब पढ़ते हैं अगले न्यूज़ के ऊपर, जो कि है सी एस आई आर और इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट ये पैस्चर साइन, इन दोनों ने, यानी सी एस आई आर। अब सी एस आई आर का मतलब क्या है? जो council of scientific and industrial research, इन्होंने और इंस्टीट्यूट पैस्चर, ये दोनों मिलकर, ये जो इंस्टीट्यूट पैस्चर जो मैं बोल रहा हूँ ये फ्रांस की कंपनी है, तो इन दोनों ने मिलकर एक एम ओ यू साइन किया है ताकि जो ह्यूमन हेल्थ है उसमें कुछ एडवांसमेंट हो सके, ठीक है। अब ये कैसी ह्यूमन हेल्थ के लिए होगा? जो, जो ग्लोबल ह्यूमन हेल्थ जो होती है ना, उस चीज़ में ये हेल्प करेगी। अब इसमें क्या है, कहा जाता है कि साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल ये सारी चीज़ें जिस हिसाब से बढ़ रहे हैं, नेटवर्किंग हो गया, ये सारे जिस हिसाब से एडवांस हो रही है, तो ये जो ह्यूमन हेल्थ के बीच में ये सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट करते हुए यानी इन सभी को मिलाया जाएगा, एक ही लेवल पे लाया जाएगा। तो इसी चीज़ के लिए ये एमओयू साइन किया गया है, ठीक है। इतनी चीज़ आपको याद रखिएगा कि सी एस आई आर यानी council of scientific and industrial research, इन्होंने और इंस्टीट्यूट पैस्चर एक फ्रांस की कंपनी है, इन दोनों ने मिलकर एमओयू साइन किया है ताकि ह्यूमन हेल्थ जो है उसमें एडवांसमेंट हो सके, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सी एस आई आर के बारे में। तो according to SCImago institutions ranking world report के बात करें तो ये थर्टी सेवेंथ रैंक में आती है, ठीक है। और ये एशिया की सेवेंथ पोजीशन में और इंडिया की नंबर वन रैंक में ये आती है ग्लोबल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के लिस्ट में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके जो प्रेसिडेंट है वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं और इसके डायरेक्टर जनरल है शेखर सी मांडे, जो कि एक सेक्रेटरिएट है department of scientific and industrial research के, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब है डिसकमीशनड आईएनएस कुकरी और ये हैंडेड ओवर किया है किसको, दीव एडमिनिस्ट्रेशन को, to be developed as museum. तो ये जो आईएनएस कुकरी है ये ये क्या किया गया था, ये सबसे पहले ट्वेंटी थर्ड अगस्त 1989 में 1989 में इसको कमीशन किया गया था मुंबई में, आ, और उसका अभी और डीकमीशन इसको कब किया गया था, ये तो हो गया मैंने बताया कमीशन किया गया था, और डीकमीशन हुआ था ट्वेंटी थर्ड दिसंबर 2021 को, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। और ये जो आईएनएस कुकरी है ये अभी कहाँ किसको हैंड ओवर किया है, दीव एडमिनिस्ट्रेशन। दीव मतलब जो दमन दादरा नगर हवेली, दमन दीव जो है वो उनके एडमिनिस्ट्रेशन को अभी ये हैंड ओवर कर दिया गया है ताकि वहाँ पर इस आईएनएस कुकरी को एक म्यूजियम में डेवलप किया जाए, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब आगे बढ़ते हैं। गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है पीएमसी bank को। अब ये पीएमसी bank का मतलब क्या है, Punjab and Maharashtra cooperative bank, इनको as amalgamation plan with USFBL यानी unity unity small finance bank limited, इनके द्वारा इन दोनों को मिलाया जाएगा, ठीक है। सेम यही चीज़ें यहाँ पर भी लिखी हुई है। अब ये बात करें ये सारी चीज़ें कब होंगी, ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को ये सारी चीज़ें हो गई हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यूनिटी स्मॉल फाइनेंस bank के बारे में। तो इसके जो ऑपरेशंस स्टार्ट हुए हैं वो है नवंबर फर्स्ट 2021 में, और इसके हेडक्वार्टर से न्यू दिल्ली जो कि दिल्ली में है। और चेयरमैन की बात करें विनोद राय, और ये ex comptroller and auditor general भी हैं, ठीक है।
अगली न्यूज़ है मैक्स लाइफ और पॉलिसी बाज़ार, इन दोनों ने मिलकर पार्टनरशिप किया है ताकि ऑफ़र कर सके एक इंश्योरेंस कवर जो कि होम मेकर्स होते हैं। अब ये होम मेकर्स कौन होते हैं? जो घर पे जो स्पाउस होते हैं, जैसे कि जो हाँ हाउस होल्ड में जितने भी लोग काम करते हैं, गर्ल्स जो फीमेल्स होते हैं, उनके लिए ये प्लान है। वो क्या कहा जाते हैं? होम मेकर कहा जाते हैं। तो उनके लिए ये अभी एक इंश्योरेंस कवर लिया जा रहा है किनके द्वारा? मैक्स लाइफ और पॉलिसी बाज़ार के द्वारा। तो अब इसमें क्या बेनिफिट्स होंगी? जैसे कि यहाँ पर देखिए दिया हुआ है एटी टू फिफ्टी ईयर्स जो लोग बीच में जो एज ब्रैकेट में जो रहेंगे वो यहाँ पर एलिजिबल होंगे। अब इनको क्या करना होगा, अगर इनकी एनुअल इनकम पाँच लाख से ज़्यादा है तो ये एलिजिबल हो सकते हैं ये इंश्योरेंस कवर खरीदने के। और इनको बेनिफिट क्या मिलेगी, ट्वेंटी फाइव लैक्स से लेकर फोर्टी नाइन लैक्स तक की इंश्योरेंस कवर इनको मिल सकती है। ठीक है, अब बात करते हैं ये मैक्स लाइफ, तो ये मैक्स लाइफ और पॉलिसी बाज़ार, तो इन दोनों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मैक्स लाइफ के बारे में। तो इसके हेडक्वार्टर्स हैं गुरुग्राम हरियाणा में, और मैनेजिंग डायरेक्टर कहाँ पर है, कौन है? प्रशांत त्रिपाठी, और ये सीईओ भी हैं। ठीक है, अब बात करते हैं पॉलिसी बाज़ार के बारे में। तो इसके हेडक्वार्टर्स भी है हरियाणा गुरुग्राम में, गुरुग्राम हरियाणा में, और सीईओ की बात करें सरबीर सिंह। ठीक है, और इसके जो हेड है वो है सज्जा प्रवीण चौधरी। ठीक है, इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला है आईएमएफ, इन्होंने इंडिया की जो जीडीपी की जो फॉरकास्ट है उसे अभी घटा घटा दिए हैं नाइन परसेंट, जो कि फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए, और 2023 के लिए जो फाइनेंशियल जो ग्रोथ होगी उसे भी घटाकर कितना करती है 7.1। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब ये घटाया है तो इससे पहले कितना था, पहले इन लोगों ने कहा था कि 9.5 रह सकता है कहकर, लेकिन अभी इसे घटाकर कितना कर दिया है 9%। और इस और 2023 का जो है उसे अभी कितना की है 7.1। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। और ये ग्लोबल ग्रोथ जो है ना उसे भी कहा है, उसे भी घटा के कितना कर दिया गया है, घटाया नहीं है उसे मॉडरेट रखा गया है, यानी 5.9 टू 2021 में होगा और 4.4 2022 में होगा। ये जो मैं बोल रहा हूँ ये सारे के सारे जो टर्म्स है वो फाइनेंशियल ईयर के टर्म्स हैं, यानी फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट हो गए और थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये सारी चीज़ें कंप्लीट होंगी। अब बात करते हैं आईएमएफ के बारे में, यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में। इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 1944 में और हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूनाइटेड स्टेट्स। ठीक है, अब ये मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। अब इसके टोटल मेंबर्स जो है 190 कंट्रीज। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान देना है, इंक्लूडिंग इंडिया। ठीक है, अगला है इंडिया और यूएई, इन दोनों ने मिलकर सेटअप करने की एक वेंचर कैपिटल सेटअप करने की सोच रहे हैं ताकि जो स्टार्टअप इकोसिस्टम है इसे मोटिवेट कर सके, यानी बूस्टअप कर सके। और इस ये सारी चीज़ें करने में कितनी कॉस्ट आ सकती है? ऑलमोस्ट 150 मिलियन यूएस डॉलर, ठीक है। तो इसमें आपको ध्यान देना है कि कौन से कौन से कंपनीज इसमें इंक्लूड होंगे। जो F F I C C I यानी federation of Indian chambers of commerce and industry और एच सी एल के फाउंडर डॉक्टर अजय चौधरी, इन दोनों ने मिलकर इस चीज़ को लॉन्च किया है। ये कहाँ पर लॉन्च किए हैं? एक्सपो 2020 जो कि दुबई में इस बार हुआ था, वहाँ पर ये चीज़ को लॉन्च किए हैं। अब इनका कुछ गोल्स होते हैं और कुछ टारगेट्स होते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई है, आप ध्यान से पढ़ सकते हैं। इनका टारगेट ये है कि आने वाले ये लोग टारगेट कर रहे हैं कि 50 ऐसे डेमोन्स्ट्रेटेड रखे हुए हैं ताकि जो स्टार्टअप से उसे बढ़ा सके। और कहा जा रहा है कि आने वाले पाँच साल में ऐसी दस कंपनीज को ये लोग यूनिकॉर्न की स्टेटस दे देंगे कहकर, यानी 2025 तक। कितने स्टार्टअप को? टेन ऐसे स्टार्टअप्स को ये लोग यूनिकॉर्न की स्टेटस दे देंगे। अब ये यूनिकॉर्न क्या होता है? कोई भी नई कंपनी मार्केट में अगर आती है और आ, कोई स्टार्टअप वगैरह वो मार्केट में आती है और अगर उनका वैल्यूएशन जो है वन बिलियन अगर वो पार करती है तो वो एक स्टार्ट यूनिकॉर्न कहा जाता है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब बात करते हैं ये जो एक्सपो 2020 ये कहाँ हुआ था? दुबई में। तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, इसके बारे में थोड़ी जान लेते हैं हम लोग। इसकी कैपिटल है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम और प्रेसिडेंट कौन है? खलीफा बिन ज़ैद अल नहयान। इतनी चीज़ आपको ध्यान देनी है। अगला है एम एच ए यानी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, इन्होंने अनाउंस किया है पद्मा अवार्ड्स और ये किन किन को दिया गया है? जो रिसेंटली जो हेलीकॉप्टर की जो एक्सीडेंट हुआ, हमारे जो first chief of defence staff जो थे जनरल बिपिन रावत, इनको दिया गया है। और जो वैक्सीन मेकर्स है उनको, और साथ ही साथ गूगल जो सुंदर पिचाई है जो गूगल, इनको पद्मा अवार्ड से दिया गया है। अब बात कर लेते हैं किन किन को क्या क्या मिला है, टोटल कितने मिले हैं, वो सारी चीज़ें। तो देखिए टोटल ये जो तीन कैटेगरी होते हैं, जैसे कि पद्मा विभूषण, पद्मा भूषण और पद्मश्री, ये इंडिया की हाईएस्ट ऑनर्स है। इतनी चीज़ें आपको पहले ध्यान देना है। पद्मा विभूषण ये आप देख सकते हैं, पद्मा भूषण देख सकते हैं और ये पद्मश्री, ये इस तरीके की एक मेडल और एक ऑनर इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा सिटीजन्स को दिया जाता है, अगर वो लोग कुछ अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं तो। अब बात कर लेते हैं टोटल इस बार कितने दिए हैं। चार पद्म विभूषण दिया गया है, सेवनटीन पद्म भूषण दिया गया है और वन ज़ीरो सेवन पद्मश्री अवार्ड्स ये दिया गया है। टोटल मिलाकर कितने हो गए, वन ट्वेंटी एट पद्मा अवार्ड्स इस बार दिया गया है। पद्मा विभूषण की बात करें, जैसे कि मैंने बताया, कल्याण सिंह जो कि फॉर्मर उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर थे उनको मिला है। जनरल बिपिन रावत इनको मिला है, जो कि हेलीकॉप्टर क्रैश में दिसंबर में उन्होंने वीरगति को प्राप्त हो गए। अब बात करते हैं पद्म भूषण जो है माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला को, गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई और टाटा ग्रुप के जो चेयरपर्सन हैं नटराजन एन चंद्रशेखरन, ऐसे आप याद रख सकते हैं। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। और कुछ है अवार्ड्स जैसे कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन मेसर, जैसे कि साइरस पूनावाला जो कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के जो कोविशील्ड बनाए हैं उनको, और कृष्णा एला और सुचिता एला जो कि भारत बायोटेक के हैं, जिन्होंने भारत की इंडिजिनस को कोरोना वायरस जो वैक्सीन बनाया था कोवैक्सीन, उनको ऐसी इंपॉर्टेंट अवार्ड्स दिया गया है। अब बात करते हैं ये जो पद्मश्री अवार्ड है ये किनको मिला है, नीरज चोपड़ा जो कि इस बार ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जिनको मिला है उनको ये अवार्ड मिला है। और प्रमोद भगत, वंदना कार्तिरा कतारिया, सिंगर है सोनू निगम, इनको भी इसमें दिया जाने का है। और कुछ इंपॉर्टेंट है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अगली है एक नई प्रजाति, यानी एक लिजर्ड की एक नई प्रजाति जिसका नाम है, ये साइंटिफिक नेम है अपाटानी, मैं पूरा बता रहा हूँ, प्रोटोब्लेप्रोस, पोटोब्लेप्रोलस अटप अपाटानी, ये नामक एक साइंटिफिक नेमक एक लिजर्ड, एक नई प्रजाति के लिजर्ड, इसको डिस्कवर किया गया है कहाँ पर, अरुणाचल प्रदेश में। और ये अरुणाचल प्रदेश में कहाँ गया, कहाँ इसे डिस्कवर किया गया है, तल्ले वैली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में इसे डिस्कवर किया गया है। अब ये जो न्यू स्पीसीज है इसे अपाटानी ट्राइब जो है अरुणाचल प्रदेश की, इस इनके यानी रेस्पेक्ट में इसको रखा गया है। इस जो नई लिजर्ड की फैमिली है, जो नई लिजर्ड है ये जो अभी आई है, इसको वो अपाटानी जो ट्राइब है उस चीज़ को उनको ऑनर करने के लिए और उनके मद्देनज़र रखते हुए इनको नाम रखा गया है। अब बात कर लेते हैं अरुणाचल प्रदेश के बारे में, तो यहाँ पर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे कि काने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और मेहाव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इतनी चीज़ें आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है।
अगला है टेनिस, यानी टेनिस से जुड़ी है। रसिया के असलान करत्सव इन्होंने जीता है 2022 के जो सिडनी टेनिस क्लासिक जो हुआ था उसमें इन्होंने जीता है। देखिए यहाँ पर पूरी की पूरी लिस्ट है, जैसे कि मेन सिंगल में कौन जीते हैं, असलान करास्ताव जो कि रसिया के हैं, और किन किन को हराकर ये जीते हैं, एंडी मोर्गे जो कि यूके के हैं। वुमेन्स में बात करें पाउला बदोसा जो कि स्पेन के हैं, और चेक रिपब्लिक के एक हैं बारबोरा। मेंस डबल्स की बात करें ऑस्ट्रेलियन प्लेयर है जॉन पियर्स और फिलिप पालासोक जो कि सोलाविका का है। और रनर अप कौन है, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सोमिने बोलिले जो कि इटली के हैं और फैबियो फगोनी। वुमेन्स डबल में अन्ना डेनिलिया जो कि कजाकिस्तान के हैं और बीटरिस हदद मोला जो कि ब्राज़ील के हैं। और रनर अप कौन बने हैं, वेईवान हेसेन जो कि जर्मनी के हैं और पाना उधवर्डे जो कि हंगरी के हैं। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। ओके, अब बात करते हैं अगली न्यूज़ के ऊपर जो कि है एक बेहतरीन कथकली डांसर है और इनको पद्मा पद्मा अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है, जिनका नाम है मिलीना साल्विनी। ये है वो मैडम, इनका अभी निधन हो गया है। इनकी उम्र थी 84 इयर्स जिस, जिस वक्त इनका निधन हो गया। ओके, तो इतनी चीज़ें आपको इनको ध्यान देना है। 2001 में यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज़ किया है कूड़ियट्टम, ये जो डांस फॉर्म है, इसे इनटेंजिबल हेरिटेज ऑफ ह्यूमैनिटी इस आ, यानी इस डांस फॉर्म को उसके लिस्ट में, किसके लिस्ट में, यूनेस्को के लिस्ट में इसे शामिल किया गया है। अब बात करते हैं इनको पद्मश्री से कब सम्मानित किया गया था, 2019 में, इन द फॉर्म ऑफ कौन सी कैटेगरी में, आर्ट्स की कैटेगरी में इनको सम्मानित किया गया है। अगले हैं लेजेंडरी हॉकी प्लेयर हैं और इनको भी पद्मश्री से सम्मानित किया गया है, जिनका नाम है चरणजीत सिंह। इनका भी अभी निधन हो चुका है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है कि इनको पद्मश्री को पद्मश्री अवार्ड दिया गया था। अब इनके बारे में कुछ जान लेते हैं। ये इंडियन जो टीम थी, हॉकी टीम, इनके कैप्टन थे और इस इन्हीं के वक्त गोल्ड मेडल भी आया था 1964 के जो टोक्यो ओलंपिक्स हुए हैं उसमें। और ये कहाँ के रहने वाले हैं, हिमाचल प्रदेश के। ठीक है, अब इनको पद्मश्री कब दिया गया था, 1964 इन स्पोर्ट्स फील्ड में, और साथ ही साथ अर्जुना अवार्ड भी इनको दिया गया था 1963 में, क्योंकि हॉकी में इनकी उतनी बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए। अगला है रस्किन बॉन्ड की एक नई बुक आई है जिसका टाइटल है a little book of India celebrating 75 years of independence. ये उस बुक की फ्रंट पेज है।
और ये किसकी बुक है? रस्किन बॉन्ड की। तो रस्किन बॉन्ड के बारे में अगर आपको जानना है तो ये एक India India's famous children book author है, जो कि कसौली जो हिमाचल प्रदेश के हैं, वहाँ पर ये मतलब पैदा, इनका जन्म हुआ। और जामनगर, देहरादून, न्यू दिल्ली, शिमला, यहाँ पर ये बड़े हुए बड़े हुए हैं ये सारी जगहों में। इनको कुछ इम्पोर्टेंट अवार्ड्स भी दिया गया है, जैसे साहित्य अकादमी अवार्ड, साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार, Padmashri, Padma Bhushan in literature, Delhi government में इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया था 2012 में। इनकी ऑथराइज्ड बुक है ये a little book of India celebrating seventy fifth years of independence. इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। कुछ इंपॉर्टेंट और फेमस बुक्स है जैसे कि the blue umbrella, Delhi is not far, a flight of pigeons, the night train at Deoli, ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो कि इनके द्वारा लिखा गया है। और इनकी पहली बुक है the room on the roof, ये इनकी पहली बुक है। ठीक है, इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला है एक नई बुक है जो कि लिबर्टी आफ्टर फ्रीडम, जो कि ऑथराइज किया गया है, यानी रोहन जे अल्वा इनके द्वारा ये, ये इस बुक के ऑथर है। ठीक है, ये है बुक की फ्रंट पेज, आप ध्यान से दे सकते हैं और रिमेंबर कर सकते हैं इस चीज़ को। अब ये बुक कौन पब्लिश किया है? हार्पर कॉलिंस इंडिया के जो हैं उन्होंने ये बुक को अभी पब्लिश करेंगे। तो ये ऑथर, ऑथर इनकी इस बुक के ऑथर कौन है? रोहन जे अल्वा। और इस बुक का नाम क्या है? लिबर्टी आफ्टर फ्रीडम। ठीक है, इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। और इसकी एक देखिए यहाँ पर दिया history of article 21, due process and the constitution of India. ये इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के जो आर्टिकल 21 है उसके उस पर बेसिस पे ये बना हुआ है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला है, ये तो सब आप ही सबको पता ही होगा कि 26 जनवरी को हम सभी सेलिब्रेट क्या करते हैं, रिपब्लिक डे। ये इस बार जो हुआ है वो सेवेंटी थर्ड नंबर के रिपब्लिक डे हुआ है। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। और इसी के साथ एक और बात, आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। ठीक है, अगला है इंटरनेशनल कस्टम्स डे। ये भी 26 जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है और सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया के जो कस्टम्स डिपार्टमेंट है उनके द्वारा।
ताकि जो बॉर्डर सिक्योरिटी है और इन सारी चीज़ों को मेंटेन करने के लिए इनका काम है। कस्टम्स ऑब्वियसली आपको पता है कि जो बॉर्डर एरिया होते हैं वहाँ पर इस चीज़ की बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है। बात करते हैं जो वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन इनके बारे में, तो ये एक ये इकलौती ऐसी है जो इंटरनेशनल बॉडी है जो ये जो कस्टम्स और ये सारी चीज़ें इस पर डील करती है। और इसकी हेडक्वार्टर्स की बात करें ब्रुसेल्स में है जो कि बेल्जियम में है, और इसके जो सेक्रेटरी जनरल है वो है कुनियो मिकोरिया। और टोटल मेंबर्स कितने हैं? 183 मेंबर्स हैं इसके, ठीक है। अगली न्यूज़ है international day of commemoration, commemoration in memory of victims of Holocaust, ये भी ट्वेंटी, ये 27 जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है ताकि जो विक्टिम्स थे होलोकॉस्ट, होलोकॉस्ट में जो, जो भी विक्टिम्स थे उनके मेमोरी में इस डे को यानी ऑब्जर्व किया जाता है। किसके द्वारा? यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। मैक्सिमम देखिएगा जितने भी इंटरनेशनल डे ऐसे करके जितने भी होते हैं वो मैक्सिमम यूनाइटेड नेशंस के द्वारा ही वो ऑब्जर्व किए जाते हैं, यानी उन्हीं के लिस्ट में ये रहता है जो पूरी की पूरी वर्ल्ड उस दिन को ऑब्जर्व किया जाता है। कोई भी कोई भी स्पेसिफिक डे होता है, जैसे कि इसके बारे में मैंने बताया, ये सारी चीज़ें पूरी दुनिया में मनाया जाता है। इस बार की बात करें तो ये 70, यानी अब ये क्या हो गया, the day also marks the seventy seventh anniversary of liberation of Auschwitz Birkenau Nazi German, जो कि कंसंट्रेशन हुआ था उस और एक्सटर्मिनेशन हुआ था, एक्सटर्मिनेशन जो कैंप्स हुए थे उसका भी सेवेंटी सेवेंथ एनिवर्सरी इसी दिन को होता है। और इस बार की थीम की बात करें वो है मेमोरी, डिग्निटी एंड जस्टिस, इस बार की थीम है। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगला है सीएम बसवराज बोम्मई, इन्होंने लॉन्च किया है Grama one in in twelve districts of Karnataka. Karnataka के जो सीएम हैं यानी बसवराज सोमप्पा बोम्मई, इन्होंने क्या लॉन्च किया है, वर्चुअली ये चीज़ को लॉन्च किया गया है। ग्रामा वन ये नामक प्रोग्राम है, इसे लॉन्च किया गया है ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट, कर्नाटका के जो ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट्स है उन सभी जगहों पे। तो कर्नाटक के बारे में थोड़ी जान लेते हैं। इनके गवर्नर हैं थावर चंद गहलोत और कुछ इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स है जैसे कि Hubli domestic airport, Bellary domestic airport, Mysore airport. Hubli जो railway स्टेशन है वो इंडिया की सबसे लॉन्गेस्ट railway स्टेशन बनने वाली है। देखिए, तो इतनी चीज़ें आपको यहाँ से ध्यान देना है।
तो इसी इसी में एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले जो लॉन्गेस्ट railway स्टेशन थी वो वेस्ट बंगाल की खड़गपुर में वो railway स्टेशन थी। उसके बाद वो बदल कर गोरखपुर में चला गया। अब गोरखपुर से भी जो लंबी railway स्टेशन है वो हुबली में बनने वाली है, ठीक है। अगली है आंध्र प्रदेश की जो कैबिनेट है, इन्होंने क्लियर कर दिया है क्या करने के लिए, थर्टीन नए डिस्ट्रिक्ट को बनाने के लिए इसमें मंजूरी मिल चुकी है। अब टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट्स हो जाएंगे, अगर ये थर्टी सिक्स को अभी ऐड कर, सॉरी ये थर्टीन को ऐड कर देंगे तो टोटल ट्वेंटी सिक्स ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स बन जाएंगे जो कि आंध्र प्रदेश में अब होंगे। जो आंध्र प्रदेश की जो तेलुगु न्यू ईयर होता है, जो कि हर साल अप्रैल के, जिसे हम लोग एक फेस्टिवल कहा जाता है, मैं अभी रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा हूँ बट मैं आपको आपको बताता हूँ। हाँ, उगादी फेस्टिवल जो होती है, जो कि अप्रैल में तेलुगु न्यू ईयर होती है वो, तो वो फेस्टिवल के दिन ये सारे जो जो थर्टीन जो नए डिस्ट्रिक्ट्स बने हैं उस तब तक कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इतनी चीज़ें ध्यान रखिएगा। अब ये थर्टीन जो नए डिस्ट्रिक्ट्स बन रही हैं उसके बारे में बात करें तो यहाँ पर दिया हुआ है, जैसे कि मनियम डिस्ट्रिक्ट होगी, पार्वतीपुरम, अल्लूरी सीतारामा राजू डिस्ट्रिक्ट होगा, और पडेरू अनकापल्ले डिस्ट्रिक्ट होगा, काकीनाडा और सोनासीमा जो कि अमलापुरम डिस्ट्रिक्ट में होगा, एलुरु डिस्ट्रिक्ट एक बनेगा, एनटीआर डिस्ट्रिक्ट बनेगा विजयवाड़ा में, बापटला एक नई डिस्ट्रिक्ट बनेगी, पालनाडु जो कि नरसरावपेटा यहाँ पर होगा, नंदियाल श्री सत्यसाई डिस्ट्रिक्ट और जो कि पुट्टपति जो है वहाँ पर ये होगा, अन्नामैया डिस्ट्रिक्ट बनेगी, रोया माफ़ करिएगा रोया चोटी ये जो जगह है वहाँ पर श्री बालाजी डिस्ट्रिक्ट एक बनेगी जो कि तिरुपति में होगा, ठीक है। तो ये जो तेरह नई जो डिस्ट्रिक्ट बन रही है इसके बारे में मैंने बता दिया, बट ये इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, मैंने बता दिया आप। तो अब आंध्र प्रदेश के बारे में बात करें तो इसके तीन ऐसे कैपिटल्स हैं जो कि प्रेजेंट टाइम में है। एक ऐसी इंडिया की स्टेट है, मतलब ओनली इंडियन स्टेट है जहाँ पर इसके तीन कैपिटल्स है। जैसे कि विशाखापट्टनम की बात करें ये एग्जीक्यूटिव कैपिटल है, जैसे अमरावती और कर्नूल जो है वो लेजिस्लेटिव कैपिटल और जुडिशियल कैपिटल है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अमरावती लेजिस्लेटिव है, कर्नूल जो है वो जुडिशियल कैपिटल है और विशाखापट्टनम एग्जीक्यूटिव कैपिटल है। यहाँ के जो गवर्नर है वो है विश्वभूषण हरिचंदन।
ठीक है, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जैसे कि श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क और राजीव गांधी नेशनल पार्क और पापीकोंडा नेशनल पार्क भी यहाँ पर फेमस है। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अगली है तेलंगाना की जो कैबिनेट है उन्होंने अप्रूव कर दिया माना औरू मना बाड़ी ये नामक प्रोग्राम, ताकि गवर्नमेंट स्कूल जो है उसे स्ट्रेंथन करने के लिए। इसमें कहा जा रहा है कि ऑलमोस्ट जो 19.84 लैक्स 84 जो लैक्स चिल्ड्रन है वो डायरेक्टली बेनिफिट होंगे इस प्रोग्राम के तहत। और इसकी जो कॉस्ट है, जो बजट है, वहाँ पर देखिएगा सेवन थाउजेंड प्लस क्रोर्स की इसमें इसकी बजट आने वाली है। क्या प्रोग्राम है पहले आप ये ध्यान दीजिएगा, माना ऊरू माना बाड़ी ये नामक प्रोग्राम है जो कि तेलंगाना के जो कैबिनेट है उन्होंने अप्रूव कर दिया है। और ये किस चीज़ के लिए है, जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उस चीज़ को बढ़ोतरी करने के लिए। ठीक है, अब बात कर लेते हैं तेलंगाना के बारे में। तो यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखरन, ये आप ध्यान दीजिएगा। अगला है गवर्नर जो कि तमिलसाई सुंदरराजन। इतनी चीज़ें आप ध्यान दीजिएगा। कैपिटल तो आप सभी को पता ही होगा, हैदराबाद। अगला है कर्नाटका ने लॉन्च किया है ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव। ये इंडिया की फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है जो कि जो डॉक्टर्स को ट्रेन किया जाएगा मेंटल हेल्थ केयर में। इतनी चीज़ें आपको ध्यान देनी है। कर्नाटका ने क्या लॉन्च किया है, ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव, जो कि इंडिया की पहली है, ताकि जो डॉक्टर्स हैं उनको ये ब्रेन हेल्थ केयर में ट्रेनिंग दिया जाएगा। ठीक है, ये किस किसके हेल्प्स के द्वारा ये किया जाएगा, जो निमहांस यानी national institute of mental health and neurosciences इनके द्वारा, और साथ ही साथ एन नीति आयोग जो है national institution for transforming India, इन दोनों के द्वारा मिलकर ये चीज़ को बनाया जाएगा। वीडियो थोड़ी लेंदी हो जा रही है और साथ ही साथ हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया, कोई बात नहीं है। तो अगर ये लेक्चर आपको पसंद आ रही है और पसंद आया है तो आप लाइक करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं, और जितने भी ज़रूरतमंद बच्चे होते हैं उनको ये लेक्चर को शेयर करिए, और साथ ही साथ इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर चुका हूँ। ठीक है, तो थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।